बहुत सारे बहुत सारे हदीस बहुत सारे हदीस।
KAAFIR वाली लाइन कहाँ पे पढ़ी आपने? सु- का- Quran के Surah Fatihah में पढ़ा या सूरह इखलास में? कौन सा सूरा में आपने KAAFIR वाली लाइन पढ़ा?
Surah Fatihah में भी जो बात लिखा हुआ है और Surah Fatihah का जो तफसीर लिखा हुआ है और
हाँ, Surah Fatihah में आपने KAAFIR वाली बात पढ़ी। और पिलर्स ऑफ ईमान?
पांच पिलर ईमान अ, ईमान का बारे में नहीं, ईमान का को तो पिलर है नहीं वैसा।
अच्छा। <laughs>
तो अशरफुल भाई क्या बोलना है आपको एडम जोकर और उसके
हेलो शदाब भाई, कैसे हैं?
व- जी अस्सलाम वालेकुम भाई। जी बिल्कुल सही, अल्हम्दुलिल्लाह।
वालेकुम।
आप कैसे बताइए और आपको क्या बोलना है आज के टॉपिक के ऊपर?
मैं तो सही हूँ। आज का टॉपिक क्या था? टॉपिक तो मैं देखा ही नहीं है अभी।
टॉपिक आज है हमारा एक्स मुस्लिम्स, जो फेक एक्स मुस्लिम्स है और जो Ex-Muslim पता नहीं है कि नहीं, वो लोग जो गाली गलौज करते हैं उसका जो सोर्स है उस पर हम लोग बात कर रहे थे। बाइबल जो कि एडम जोकर का जो बुक है उस पर उसका सोर्स है उससे, तो उसके ऊपर हम लोग बात कर रहे थे और ये डिस्कस कर रहे थे उसके फॉलोअर्स और सपोर्टर्स, और अगर कोई Ex-Muslim है वाकई तो उससे भी डिस्कस कर रहे थे कि क्या ये डबल स्टैंडर्ड नहीं है कि एक साइड में तो उसके बुक में गालियां भरी पड़ी हैं और दूसरे साइड में वो इल्जाम लगा रहा है कहीं और किसी और के ऊपर में कि वो गाली दे रहे, ये गाली दे रहे। ठीक है, तो ये चीज हमारा आज का टॉपिक है। आपको क्या बोलना है इसके ऊपर में या और कुछ आपका सवाल है तो वो भी आप कर सकते हैं। आप मुसलमान हैं भाई?
जी।
हाँ भाई, मुसलमान तो हूँ।
अ, शादाब भाई मैं।
जी अशरफुल भाई आप बोलिए क्या बोलना आपको।
भाई मैं बोल रहा था कि मेरा तो अ, ये दूसरे के बारे में तो बात करने के लिए कोई अ, मतलब नहीं है, दूसरे को बात नहीं कर सकता है, लेकिन मेरा ही कुछ क्वेश्चन था।
जी जी, आपको कोई क्वेश्चन है मतलब? हाँ हाँ, क्या क्वेश्चन है आप बोलिए।
मेरा सवाल ये था कि Islam को जानने के लिए किसी आलिम को देखना जरूरी है या Quran को पढ़ना या हदीस को पढ़ना, तफसीर को पढ़ना जरूरी है?
हम्म, ठीक है, तो Islam को जानने के लिए आप बोल रहे हैं कि क्या करना होगा हमको। तो सबसे पहले तो Islam को जानने के लिए हमको Quran पढ़ना होगा, ठीक है ना?
हाँ जी।
और Quran को पढ़ना होगा, उसके बाद जो Islam के जो सबसे करेक्ट सोर्सेज और है, जो हदी- अहादीस है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसको पढ़ना होगा। और क्योंकि एक आलिम जो होता है, एक स्कॉलर जो होता है, वो उसका एक्सपर्ट होता है, उन चीजों को वो पढ़ा होता है, उन चीजों को समझा होता है, तो इसलिए उससे कांटेक्ट में जब हम लोग रहते हैं तो बहुत सारी चीजें जिसमें हम लोग मिसगाइड हो सकते हैं, बहुत सारी चीजें ऐसी जिसको हम लोग मिस रिप्रेजेंट या मिसकंसेप्शंस हमारे अंदर आ सकती है, गलत चीज हम उसको समझ सकते हैं, तो इसलिए उस आलिम से भी हमको सीखना पड़ता है।
हाँ जी। हाँ जी।
जैसे कि मैथ्स अगर हमको सीखना है तो आप बोलिए क्या मैं मैथ्स को अपने से बुक्स को खरीद के पढ़ लूं या मैं मैथ्स के बारे में किसी टीचर से भी ये कर सकता हूँ? आप बुक से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन एक टीचर जब रहता है तो वो ज्यादा अच्छा से आपको एक्सप्लेन करता है उस चीजों को, उस चीजों को बताता है। और लेकिन लेकिन प्रिंसिपल्स हमेशा आपके क्लियर होना चाहिए, जिसको हम लोग उसूल बोलते हैं। उसूल जैसे उसूल तफसीर हो गए, उसूल अल हदीस हो गए, उसूल दीन हो गए, उसूल दावा हो गया, ये सब हमारा क्लियर होना चाहिए। अकीदा मतलब कि जो बेसिस है Islam का, तौहीद हमारा क्लियर होना चाहिए। इन चीजों में हमको ऐसा नहीं है कि कुछ भी हम पढ़ के कुछ ही कुछ भी ये फॉलो करने लगे, ये सारी चीजें हमारा क्लियर होना चाहिए। तो क्योंकि आलिम एक्सपर्ट होते हैं इसके बारे में, तो इसलिए क्योंकि Quran बोलता फस अलू अहल ज़िक्री इन कुंतुम ला तालमुन, तो उनसे पूछो जिनको तुम्हें, जिनको इल्म है, जो फस अलू अहल ज़िक्र है, जो इसमें एक्सपर्ट्स है, अगर तुमको नहीं मालूम है। जैसे कंपेरेटिव अगर आपको नहीं आ रहा तो जो कंपेरेटिव पढ़ता उससे आप पूछिएगा। डॉक्टरी के बारे में आपको जानना तो आप डॉक्टर से पूछिएगा, ठीक है? तो ये चीज है।
ठीक है, तो मैं Quran थोड़ा-थोड़ा पढ़ने लगा अपना अपने भाषा में जैसे अ, मैं बंगाली हूँ, बंगाल बंगाली भाषा में पढ़ने लगा।
हम्म।
यहाँ भी राहुल ब्रदर्स भाई भी है।
हम्म। हम्म।
अ, जानता होगा ये भी। तो इनका भी तकरीरें देखता हूँ मैं।
जी।
तो मैं जब थोड़ा-थोड़ा पढ़ने लगा एम अपना भाषा में Quran, तो Quran में थोड़ा मेरे को अ, प्रॉब्लम आ रहा है।
जी, जी, जी।
जैसे कोई-कोई बात लिखा हुआ है, वो बात इंसानियत के खिलाफ चला जाता है। तो इसके बारे में हम अपना अ, जो मस्जिद का इमाम है, मुफ्ती साहब है, उनको हम पूछा है थोड़ा बहुत, तो ये लोग अ, सही ढंग से जवाब नहीं दे पा रहा है।
जी।
तो बोल रहा है और अच्छा आलिम के पास जाना पड़ेगा।
आपने बोला कि आपको, आपने Quran जब पढ़ा तो कुछ चीजें इंसानियत के खिलाफ आपको मिली, ये आपने बोला ना अभी?
हाँ जी, हाँ जी, कुछ आवा बा अ, जो बात लिखा हुआ है वो इंसानियत के खिलाफ चला जाता है।
जी। हाँ। जैसा कि एक एग्जांपल आप दें हम लोगों को ताकि हम लोग उसको एक्सप्लेन कर सके आपको।
जैसे अ, बहुत सारे आयतें हैं, कुछ-कुछ आयत में लिखा हुआ है कि तुम अ, क- अ, जैसे KAAFIR ko maaro, KAAFIR को काटो, जो Islam कबूल नहीं करता है उसको मारो, ऐसे बात है है।
जैसे एक एक मैं मैं एक मिनट मांग रहा हूँ मैं अभी। हाँ, तो KAAFIR को KAAFIR ko maaro, ये ये आर्गुमेंट आपका है कि KAAFIR ko maaro।
उसके बाद अ, उसके और और भी बात हाँ जी।
अ, अशर अशरफुल जी अशरफुल जी आप तो मुसलमान है ना? आप मुसलमान है ना?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
पक्का आप मुसलमान है ना? चलिए, आप namaz भी पढ़ते हैं पांचों पांचों वक्त?
हाँ जी, मुसलमान। अ, नहीं 5 वक़्त नहीं पढ़ता हूँ, कभी-कभार पढ़ लेता हूँ।
कभी कभार वजू वजू भी बनाते ही होंगे जब namaz पढ़ते तो वजू पता है ना क्या होता है?
हाँ जी। हाँ, हाँ, वज़ू तो बनाता हूँ।
वजू बनाते हैं ना, तो वजू में कितने रिकात है अगर पूछा कोई तो क्या जवाब दीजिएगा? तो क्या बोलिएगा?
ठीक है, 4 फ़ फ़ फ़र्ज़ होता है 4।
चार फर्ज होता है, रिकात नहीं होते ना?
नहीं, वज़ू में तो रकात नहीं है।
हाँ, रिकात तो नहीं होते। चलिए, तो अब आप आ जाते हैं क्योंकि थोड़ा सा मुझे जानना था कि आप वजू बना रहे या नहीं बना रहे।
एक
namaz तो नहीं पढ़ रहे, जैसे कि आप बोल रहे कि namaz नहीं पढ़ रहे। आप बोले कि आप आलिम साहब से बात किए थे, आपके आलिम साहब ने ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए KAAFIR वाला आपको?
हाँ। नहीं, नहीं, बहुत सारे बात है वो इस एक्सप्लेन नहीं कर पाया।
हम्म।
उम, बहुत सारे बहुत सारे हदीस बहुत सारे हदीस
KAAFIR वाली लाइन कहाँ पे पढ़ी आपने? Quran के Surah Fatihah में पढ़ा या सूरह इखलास में? कौन सा सूरा में आपने KAAFIR वाली लाइन पढ़ा?
Surah Fatihah में भी जो बात लिखा हुआ है और सूरह Fatihah का जो तफ़सीर लिखा हुआ है और स
हाँ, Surah Fatihah में आपने KAAFIR वाली बात पढ़ी, ठीक है ऑडियंस क्लियर है?
नहीं, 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 सुनिए सुनिए, बात सुनिए, आप बात मत काटिए सूरह का अ, और भी सूरा है।
हम्म, नहीं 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 नहीं, पीछे आ रहे हैं। हाँ
तो उसमें है, किसी-किसी सूरा में है।
जैसे कि और कौन सूरा में आपने बोला आप Quran पढ़ रहे तर्जुमा से, तो आपको तो अभी तक 3-4 रेफरेंस ऐसे ही दे देना चाहिए था, बिना बोले मेरे।
हाँ जी।
आप तो बोल कंफ्यूज कर रहे हैं Surah Fatihah में है या सूरह इखलास में।
नहीं, आप आप बात मत काटिए, Surah Fatihah में नहीं है, सूरह फ़ातिहा में जो बात लिखा हुआ है सुनिए सुनिए मैं बंगाली हूँ, मेरा हिंदी थोड़ा वीक है मेरा हिंदी थोड़ा वीक है, मैं बंगाली हूँ, सुनिए।
मैं बात नहीं काट रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ सिर्फ। आपको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आपको रेफरेंस नहीं मालूम KAAFIR वाली, मैं आपको रेफरेंस देता हूँ। सुनिए, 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 ठीक है, ठीक है, आप बंगाली, हमारे पास भी बंगाली है, राहुल भाई बंगाली है, ठीक है।
वो टंग स्लिप हो गया, सुनिए सुनिए, टंग स्लिप हो गया वो बात सुनिए।
सुनिए, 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 सुनिए मेरे भाई अशरफुल भाई, अशरफ अशरफुल भाई, आपके पास
उसके लिए उसके लिए मैं माफ़ी भी माँग सकता हूँ आपके पास, माफ़ी माँग लिया सॉरी। सुनिए, बात सुनिए, मेरे को थोड़ा
अशरफ
रेफरेंस नहीं,
समझाइए।
अशरफ भाई जब जब
सुनिए, सुनिए,
हाँ जी।
Shadab भाई बोल रहे हो तो बीच में टोके नहीं, वो बात कंप्लीट करने दें।
वो जी आपने भी बोला कि KAAFIR वाला का जवाब नहीं, आपके पास रेफरेंस नहीं है।
हाँ जी, सम कंप्लीट कीजिए।
मैं रेफरेंस देता हूं आपको, सूरह तौबा की आयत नंबर 5 है, सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 5।
है।
देखिए क्वेश्चन को मैं कंप्लीट कर रहा हूं आपका, अब मैं आंसर दे रहा हूं आपको।
हाँ जी।
वहां पर यह नहीं लिखा हुआ कि सारे KAAFIR को मार दो।
हाँ, दीजिए तो।
पूरे Quran से, पूरे Quran से ये मेरा चैलेंज है दुनिया के किसी भी इंसान के लिए, ये मेरा चैलेंज है कि दिखा दे कि सभी KAAFIR को मार दो, ये लिखा हुआ पूरे Quran में। There is not a line, एक आयत नहीं है, एक आयत मुझे नहीं दिखा सकते जहां पे ये लिखा हुआ है कि किल ऑल काफिर्स, सभी KAAFIR को मार डालो।
आप आप
आपके पता है, आप, आपने पढ़ा है Quran, आप देख सकते हो
आप सूरा सर सर जी आप सूरह तौबा के अ अ, 4, 5, 6, 7, 8 ये सब जितना भी आयत है, लगभग लगभग 40 नंबर तक आयत जो है।
क्या वहां पे लिखा हुआ किल ऑल काफिर्स लिखा हुआ है? क्या वहां पे लिखा हुआ किल ऑल काफिर्स? मैंने कुछ सवाल किया अशरफुल भाई, क्या वहां पे लिखा हुआ किल ऑल काफिर्स ये लिखा हुआ है?
हाँ, है। हाँ, हाँ।
और अगर नहीं लिखा हुआ है तो आप ये मानिए कि आपसे गलती हुआ यहाँ पर।
अ, हाँ जी। हाँ जी, जो Islam जो जो Islam में नहीं है वो सारे KAAFIR है, आपके Quran बोलता है। फिर है आपके Quran है आपके Quran.
वो मैं नहीं सवाल कर रहा हूँ, मेरा क्वेश्चन आप सुन नहीं रहे शायद, लगता है इतना ज्यादा बिजी आप बैक ऑफ माइंड में कि you are not listening to me, आप सुन नहीं रहे मैं क्या बोल रहा हूँ।
हाँ, वही वही जो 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 Islam नहीं है
मैंने बोला कि पूरे Quran में ये मेरा चैलेंज है कि कोई मुझको नहीं दिखा सकता। अशरफुल भाई, अशरफुल भाई, व्हेन समवन is स्पीकिंग, जब कोई बोल रहा है तो उसको, क्योंकि जब मैं बोल रहा हूं और आप सुन नहीं रहे हैं तो आपकी औकात नहीं है सुनने की।
जो Islam में नहीं है। हाँ, सर जी। हाँ, आप सुनो, खोल के थोड़ा हमको पढ़ के सुना समझाइए।
तब ये नहीं लिखा हुआ वहां पर कि किल ऑल काफिर्स। सुन रहे हैं मेरा बात?
किल ऑल KAAFIR का बात नहीं है, आप स आप आप आयत खोल के हमको समझाइए सर जी।
मेरा बात सुन रहे हैं? हाँ, नहीं है ना उसके बाद मैं समझाऊंगा, मैं समझाऊंगा जिस तरीके से मुझे अच्छा लगेगा मैं समझाऊंगा आपको, ठीक है ना।
अ, उसके बाद उसके बाद है या नहीं है वो पता चल जाएगा, आप खोल लीजिए।
आपके पास Quran है?
आप आप आयत खोल लीजिए, आपके आपके अ, है मेरे पास है।
आपके पास Quran है? आपके पास Quran है अशरफुल भाई? आप मुसलमान हैं, आपने बोला आप तर्जुमा पढ़े, आपके पास Quran है?
हाँ जी।
है ना आपके पास?
हाँ जी, है।
चलिए सूरह तौबा के आयत नंबर 1 से पढ़ना शुरू कीजिए।
हाँ, है। मेरे पास तो बांग्ला Quran है, बांग्ला में समझ पाएँगे आप?
सूरह तौबा,
राहुल भाई समझ पाएँगे।
आपके पास हिंदी Quran नहीं है?
उम, हिंदी वाला नहीं है, मेरे पास बांग्ला है।
अच्छा, आप बांग्ला में ही पढ़िए। राहुल भाई है ना? राहुल भाई आप है अभी?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, अच्छा राहुल भाई है।
राहुल भाई राहुल भाई अगर आप है, आप देखिए ये सही पढ़े कि नहीं, और आप देखिएगा सूरह तौबा में क्या ऐसा लिखा हुआ कि सभी काफिरों को मार दे?
अच्छा पढ़िए भाई, नहीं लिखा है ऐसे तो कोई।
आ, अबू जर भाई भी आए हुए, वो बोल रहे कि इसने अभी कहा तुम्हारे Islam में, ऐसा क्यों बोला आपने अशरफुल भाई कि तुम्हारे Islam में, तुम्हारे Islam आपने बोला अभी?
हाँ। क्योंकि मैं Islam समझने के लिए Quran Quran हदीस तफसीर बहुत कुछ पढ़ लिया।
जी जी हाँ, नहीं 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 नहीं, नहीं मेरा सवाल है अबू जर भाई का आपसे सवाल है कि आपने तुम्हारे Islam क्यों बोला अभी?
पढ़ने इसलिए बोला क्योंकि मैं अभी Islam छोड़ दिया है, आपके पास डायरेक्ट बोल दिया कि मैं Islam छोड़ दिया, इसलिए बोला।
जी अरे चलिए अब आ गए, अब अब दूसरे ट्रैक पे हम लोग आ जाते हैं। चलिए तो आप Islam छोड़ चुके हैं, तो राहुल भाई आप इनका सुन रहे हैं, सूरह तौबा सूरह नंबर नौ आयत नंबर एक। चलिए
राहुल भाई
जी आप बोलिए, वो है वो है वो सुन रहे हैं आप।
हाँ, हाँ, बोलिए।
थोड़ा थोड़ा मुझे बांग्ला सीखना होगा राहुल भाई आप।
স- সম্প- সম্পর্ক ছেদ করা হলো Allah ও তার রসুলের পক্ষ থেকে সেই মুশরিকদের সাথে যাদের সাথে তোমরা চুক্তিবদ্ধ হয়েছিলে। এই কথাটার মানে কি? তফসিরে জালালাইন, তফসিরে ইবনে কাসির, তফসির আহ আহ তফসিরে তাবারি, আমার কাছে তিনটে আছে। তো তিনটেতেই আমি উল্টা পুল্টা দেখছি। তো এই কথার মানে এরকম বস্তু বুঝাইছে যে এক সময় মানে চুক্তি হয়েছিল, সেই চুক্তি অটোমেটিকলি Allah ও তার রসুল নিজেই ভঙ্গ করে দেয়, এইভাবে বোঝানো হয়েছে।
अच्छा 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट ठहरो, 1 मिनट, 1 मिनट भाई, अशरफुल भाई, आपने जो दावा किया ना, जो चुक्ति हुआ था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्का की जो मुशरिक था और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो चुक्ति है उसको तोड़ा था, कहाँ लिखा है?
আমি কি ঠিক বলতেছি? हाँ जी, हाँ हाँ हाँ।
कौन से तफ़सीर में लिखा है ये बात?
अ, तफसीर अ, इब्ने कासिर खोल लीजिए।
खुला है, बोलिए।
इब्ने कासिर मेरा पास भी तो बांग्ला ही है तो।
अरे चलिए बांग्ला ही सही, बंगाली ही में बात कर लेंगे।
अच्छा आपको आपको यहाँ से चैलेंज करता हूँ, ठीक है?
अच्छा अच्छा सुनिए।
1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट आपने पहले तो दावा तो झूठ कहा कहा दिया ना, सदा भाई इन्होंने क्या दावा किया?
राहुल भाई
इन्होंने दावा किया जो मक्का म कुरैश मक्का के साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो एक चुक्ति हुआ था, तो जो वादा जी, जी, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
ट्रीटी हुआ था। हम्म
वो वादा हुआ।
तोड़ डाला।
अच्छा ये तो
हाँ तोड़ डाला हाँ।
इब्न कासिर में लिखा है दावा किया।
सरासर झूठ है। This is a blatant lie, this is a blatant lie, ये तो सरासर झूठ है।
बेशक।
ये ये तो आप और हम बोल रहे हैं कि सरासर झूठ है, लेकिन ये तो तफसीर में ही लिखा हुआ है ना, ऐसे ही समझाया है।
चैलेंज तो चैलेंज करता हूँ भाई, चैलेंज करता हूँ, ऐसी झूठ यहाँ पर नहीं चलती है भाई।
तफसीर में अगर अच्छा अभी चला दीजिए, नहीं
तफसीर है तो
इब्न कासिर
तो तफसीर चला दे।
मेरा पास।
जी जी तफसीर ही चला दो।
भाई इब्न कासिर बांग्ला में दिखा दीजिए, कोई बात नहीं, बांग्ला में दिखा दीजिए, कहाँ लिखा है?
अगर मुसलमान का कोई तफ़सीर अगर देखना नहीं चाहते आप तो हिंदू बांग्ला भाषा में सर्वप्रथम सबसे पहले जो बांग्ला Quran के ट्रांसलेट किया कोई मुसलमान नहीं था।
नहीं, नहीं। अ हुँ। हुँ।
मुकम्मल तर, तरह से वो है हिंदू।
हुँ।
और गिरीश चंद्र सेन जो Quran की जो ट्रांसलेट बांग्ला में किया है, वहां पर भी उन्होंने सूरह तौबा की जब शुरू में लिखा दिया है, जो चुक्ति हुआ था वो चुक्ति तोड़ा था कुरैश मक्का ने, KAAFIR ने।
हुँ। हाँ।
अच्छा एक बात, आप 13 नंबर आयत पढ़ दीजिए, वहां पर भी यही बात लिखा है।
इसमें
13 नंबर पढ़ दीजिए, सूरह तौबा 13 नंबर आयत पढ़ दीजिए, क्या लिखा है।
আচ্ছা, আচ্ছা ১৩ নম্বরে আসবো আরো পড়তেছি তো। ২ নম্বরে কি বলতেছে? অতঃপর তোমরা পরিবর্তন করো এ দেশ থেকে আ কি করছো? পরিভ্রমণ করো এ দেশে ৪ মাস কাল। শুধুমাত্র ৪ মাস টাইমই দেওয়া হয়েছিল তাদেরকে। আর জেনে রাখো এই আয়াতগুলো যে নাজিল হয়েছে
जी भाई, यहाँ पर यहाँ पर वही बात लिखा है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुरैश मक्का के साथ जो चुक्ति हुआ था ना, तो चुक्ति जो पहले तोड़ा कौन है?
हाँ जी।
मक्का कुरैश मक्का ने।
आवाज़ आवाज़
फिर Allah फिर देखिए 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 एक मिनट, सिर्फ सूरतुल बकरा चैप्टर 2 वर्स नंबर 191।
आवाज़ क्लियर नहीं है आवाज़ क्लियर नहीं है आवाज़ क्लियर नहीं है।
अरे भाई सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए।
आवाज़ क्लियर नहीं है, नॉइज़ आ रहा है।
अशरफुल भाई सुन लिए, वो जो बोल रहे हैं वो क्लियर कर देंगे हम उसको।
सुन लीजिए। भाई आपने तो एक झूठ दावा किया जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तोड़ा था, कभी भी नहीं दे, दिखा सकते, कभी भी नहीं दिखा सकते क्योंकि सरासर झूठ है, पहली बात। दूसरा बात जो यहाँ पर जो पहले आयत जो सूरह तौबा के अंदर लिखा है, जैसा उसका जो चुक्ति था वो तोड़ दिया था।
आवाज़ क्लियर नहीं है भैया भाई आवाज़ क्लियर नहीं है। हाँ, अभी आ रहा है, आपका आ रहा है।
जी जी, तो वहां पर पहले कुरैश मक्का ने तोड़ दिया और इसलिए सहाबा जितने भी थे Allah सुब्हाना नबी के बोलते हैं Allah सुब्हाना तआला क्यों हमारे ऊपर जिहाद के आयत फर्ज, फर्ज नहीं करती, क्यों हम उसके साथ नहीं लड़ेंगे, क्यों नहीं लड़ेंगे? तो जब एक गुफ्तगू चल रही है उस वक्त Allah सुब्हाना तआला सूरतुल तौबा आयत नंबर 1 नाजिल कर दिया जे ठीक है उन्होंने तोड़ दिया, तुम भी तो तोड़ दो और ऐलान कर दो, ऐलान कर दो जंग के लिए।
जी, जी।
वो अपने से आ गया।
अच्छा, आपका नाम अशरफुल Islam है ना?
हाँ जी।
आपको पता है अशरफुल भाई कि Islam में कितने, आप तो मुसलमान थे ना, तो आपको तो पता होगा कि पिलर्स ऑफ Islam कितने?
5 पिलर है।
पिलर्स ऑफ Islam और पिलर्स ऑफ ईमान?
5 पिलर। ईमान अ, ईमान का बारे में नहीं, ईमान का को तो पिलर है नहीं वैसा।
पिलर ही नहीं है। चलो ठीक है राहुल भाई, पिलर नहीं है ईमान में,
और और पिलर
जी जी जी।
ईमान के
ईमा
जी।
हाँ चलिए चलिए हम लोग मान लिए मान लिए
<chuckles>
नहीं।
मान लिए मान लिए मान लिया भाई।
मान लिया भाई।
ट्रेनिंग फेल हो गया यहाँ पर
जी, जी।
है कोई?
आपका।
बिल्कुल।
चलिए।
गूगल कर लें, WhatsApp कर लें, WhatsApp अपने Ex-Muslim दोस्तों को WhatsApp कर लें, शायद वो बता दें।
और
हम्म।
और औ अ, और ये जो अ, वही नाज़िल हुआ, नाज़िल का शुरू में जो बुखारी में 1 नंबर स अ, ये जो अ, आपका हदीस है, उस हदीस में भी जैसे वही नाज़िल हुआ, वही जैसे आया है, उसको पढ़ने से भी तो पता चलता है, पता नहीं ये नबी कैसे दावा कर दिया यहाँ, वही कैसे नाज़िल हो गया।
আরে আরে ভাই আশরাফুল ভাই, তোমাকে কি জিজ্ঞাসা করছে কি উত্তর দিচ্ছ ভাই?
कोई तो पढ़ता ही नहीं है ऐसे। না, না, আমাকে যেটাই জিজ্ঞাসা করুক, কেননা
কি জিজ্ঞাসা করছো কি উত্তর দিচ্ছে?
अ, जब जंपिंग मास्टर है ये, जंपिंग मास्टर।
উল্টা-পুল্টা জিজ্ঞাসা করে হয়তো আমি বহুত কিছু এখন মনে নাই, হ্যাঁ না?
আরে ভাই, আরে ভাই তোমাকে এখানে তোমাকে এখানে বক্তৃতা দেওয়ার জন্য তো ডাকা হয়নি। তোমাকে বলা হচ্ছে ঈমানের যে ৫ টা রুকুন আছে, রুকুন ৫ টার নাম বলো। এখন ঈমান ঈমানের রুকুন বলো কাকে ৫ টা।
না, আমি জানি আমি জানি না। আ আমি জানি না।
জানি না তো ভাই
ইমানের ৫ টা রুকন জানি না।
হ্যাঁ, ঠিক আছে।
যে ৫ টা এই এই প্রা- প্রাথমিক পর্যায়ে মানে এই যখন বাংলাতে যখন আমরা অ, আ, হ্রস্ব ই, দীর্ঘ ই পড়ি না?
কিন্তু যদি যদিও জানি এখন মনে নাই হয়তো।
বাংলাতে যখন আমরা অ, আ, হ্রস্ব ই, দীর্ঘ ই পড়ি তো ঈমানের রুকুন ৫ টা এটা সকলে বাচ্চা ছেলেরাও জানে।
হ্যাঁ?
हम्म ईमान
না আমি হয়তো জানি না। আর জানলেও মনে নাই। হয়তো বলে দিলে এখনই বলতে পারবো হ্যাঁ, ঠিক এটাই।
তো ও ও তুমি জানো না তুমি পরিষ্কার বলে দাও ভাই আমি জানি না। তো উল্টা-পাল্টা এই হাদিসে এই আছে, এই হাদিসে এই আছে তাহলে ওখানে যেতে হবে।
ব্যাস।
কিরে ভাই?
কেননা কেননা আমি আবার ইস ঈমান আমি আবার ঈমান অধ্যায় পড়ছি তো।
খেলা করতে এসছো?
ঈমান অধ্যায়ে তো আবার এরকম, এরকম লেখা আছে।
আরে ভাই ঈমান অধ্যায় আরে ভাই ঈমান অধ্যায় তোমাকে পড়তে বলিনি। ঈমান কাকে বলে? ঈমানের একটা স- ঈমানের যে চা ৫ টা ক্রাইটেরিয়া আছে এই ক্রাইটেরিয়া ১ম এ বলো।
হ্যাঁ, সেটা
তারপরে ঈমানের তুমি যেগুলো বলছো এটা ইমামের ই- ঈমানের হচ্ছে হক।
আমার
ওটা ঈমানের হক। যে Allah কি Allah के ऊपर ईमान, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ईमान, मोहम्मद सल्लल्लाहु ईमान ये किस तरह आना पड़ेगा?
হ্যাঁ, আম-
ये एक डेफिनेशन है। इंटरप्रिटेशन कर दिया हदीस में।
হুম।
तुम वो इंटरप्रिटेशन कर दिया लेकिन ईमान का जो क्राइटेरिया है यही आपको नहीं पता।
তো ঈমানে ঈমানের তো একটা হক এরকমও তো না যে আ নিজের ছেলে বাচ্চাদের থেকে বেশি নবীকে ভালোবাসতে লাগবে?
আরে ভাই এটা ঈমানের আরে ভাই ঈমানের ৫ টা ক্রাইটেরিয়া আছে কি সেটা বলো কি, কি আছে?
আছে কি না?
তখন থেকে ফড়, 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 ফড় করে বকে চলে যাচ্ছ।
কেননা আছে তো এরকম কথাবার্তা লেখা আছে তো।
আরে ভাই আছে তো গোটা Quran এ অনেক কিছুই আছে।
এমন না যে নাই।
গোটা Quran এ অনেক কিছুই লেখা আছে।
হুম।
এখন তোমাকে জিজ্ঞাসা করলাম যে ঈমান কাকে বলে? আর তুমি শুরু করে দিলে ওয়াজ মাহফিল শুরু করে দিলে। এটা হলো নাকি রে ভাই? তোমাকে একটা পিন মার্ক একটা প্রশ্ন করা হয়েছে।
কেন? কেন- কেননা একজন লোকের কাছে এই সব
তোমাকে জিজ্ঞাসা করলাম বাবা তোমার তোমার বাবার নাম কি? আর তুমি বলে দিলে আমার বাবা থেকে আমি হয়েছি, আমার ৪ টা ছেলে হয়েছে, আমার বউ আছে, আমার বেটি আছে, আমার এটা আছে। এ কি রে ভাই? আছে ঠিক তোমার সবগুলো আছে বুঝতে পারলাম। তো জিজ্ঞাসা করছি তোমার বাপের নাম কি?
ये अच्छा था।
তোমার ১৪ গোষ্ঠী তোমার বাপের কে- ৫ ফুট হাইট, ৭ ফুট লম্বা, ৫৫ কেজি ওজন, মাধ্যমিকে এত রেজাল্ট করেছে। এগুলো তো জিজ্ঞাসা করিনি রে ভাই।
चलिए वो
थोड़ा-थोड़ा
উম, আ না, না মানে
तो
बंगाली समझ में आता है
কথা
अशरफुल भाई
म
হলো কি ইস- Islam এ এইভাবেই বোঝানো আছে।
अशरफुल भाई नेक्स्ट बार आप आइएगा, आप सही से आप नाम अपना लिख के आइएगा।
যখন যখন একটা কথা বলা হয়
আবার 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 চুপ করে যাও। আশরাফুল ভাই তোমাকে কিছু জানো না, ফালতু উল্টাপাল্টা বলো না। ১ম এ একটা মিথ্যা কথা বলে দিয়েছো।
पिलर्स पिलर्स ऑफ Islam आप नहीं बता पा रहे हैं।
যে মুসলমানরা এই Allah রাসূল বা মুসলমানরা ওই কুরাইশে মক্কার সঙ্গে ওই যে চুক্তি ওটা তো মানে চুক্তি তো উইথড্র করেছিল। চুক্তি ভঙ্গ করেছিল।
হুম।
তুমি নাস্তিক আসিফ মহিউদ্দিনের কাছ থেকে নিয়ে আসো গা দলিল।
এটা তো ফার্স্টেই লেখা আছে।
যাও, ফটো।
তো
बिल्कुल।
और मैं तफसीर जो आपका तफसीर इब्ने कसीर है वो भी चला देता हूँ और उसमें मैं पढ़ा देता हूँ आपको जो आप बोल रहे हैं कि मुशरिकीन मक्का ने नहीं तोड़ा था।
আম,
इसको भी आप पिलर्स ऑफ ईमान भी पढ़ के आइएगा नेक्स्ट बार और ये भी आप पढ़ के आइएगा नेक्स्ट बार ताकि आपको समझ में आएगा, ठीक है। But they broke that treaty, ठीक है ना। His mission towards the idolaters with whom you made a treaty, but they broke that treaty. किन्होंने तोड़ा था? मुशरिकीन मक्का ने उन उस ट्रीटी को तोड़ा था। तो अशरफुल भाई आप होमवर्क थोड़ा सा अच्छा से करके आइएगा नेक्स्ट बार, पिलर्स ऑफ ईमान पढ़ के आइएगा और तफसीर इब्ने कसीर, ये देखिए तफसीर इब्ने कसीर मेरे हाथ में, इसीलिए मैंने तुरंत उसको खोला, पढ़ा और आपको बताया, ठीक है। मैंने ऑनलाइन ही चला दिया उसको। तो ये चीज़ है।
आप जो ये स्टोरी बनाए ना आपने अपना कि इमाम के पास गए और सारा का सारा सवाल किया, वो स्टोरी इतना अच्छा था, but you missed the homework. आपने होमवर्क सही से नहीं किया, ठीक है ना। अच्छा प्लान, अच्छा था स्टोरी आपका, अच्छा लगा। नेक्स्ट बार देखते हैं हम लोग नेक्स्ट स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट आपका कैसा है। जब नेक्स्ट आपको जफर देगा एक स्क्रिप्ट तो वो स्क्रिप्ट लेके आइएगा, ठीक है ना। जफर लोग वो क्या करते हैं ना, इस लोगों को स्क्रिप्ट देते हैं पढ़ने के लिए, ये पढ़ो, ये स्टोरी लॉन्च करेंगे हम लोग, ये कैसा लगा, ठीक है ना।
हमारे चैनल IRPC india को सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करें ताकि हमारा सारा वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचे।